अपने Tabassum talkies को ज़रूर कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा।
आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपकी अपनी तबस्सुम यानी बेबी तबस्सुम की पोती Karishma और आप देख रहे हैं Tabassum talkies.
घड़ी भर को जिंदगी का ना अब एहसान हम लेंगे, बिना तेरे अगर जीना पड़े तो जान हम देंगे। किस्मत में जो लिखा मेरी वो माहताब हो, वो माहताब हो।
दोस्तों, आज जिस हीरो के बारे में मैं बात करने वाली हूं, उन्होंने अपनी पहली फिल्म में दिलीप कुमार और राजकुमार जैसे दिग्गज एक्टर्स के साथ काम किया और लोगों को उन्होंने I love you कहने का बहुत ही अलग अंदाज सिखाया, यानी कि इलू इलू। आप तो समझ ही गए होंगे वो कौन है, और वो है the talented, charming and cute Vivek Mushran.
अच्छा ये बताओ, ये तीन अक्षर मिल जाए तो क्या बनता है?
I L U, इलू।
ईलू का मतलब
इलू का कोई मतलब नहीं होता।
होता है है।
इधर उधर का कुछ हिंट तो दे दो।
हाँ, जब बाग में कोई फूल खिला तो भंवरे ने कहा ईलू ईलू।
इलू का मतलब I L U, I L U। इलू का मतलब I love you, I love you।
Vivek कहते हैं कि जब उन्होंने अपनी पहली फिल्म में दिग्गज कलाकारों के साथ काम किया तो वो जरा भी नर्वस नहीं हुए। You know why? क्योंकि उन लोगों ने, उन एक्टर्स ने उन्हें इतना ज्यादा कंफर्टेबल फील कराया और बहुत ही सपोर्ट दिया।
आपकी आज्ञा होगी और वासु का सर कटेगा दादू।
दुश्मनों का सर कटेगा, तेरा क्यों कटेगा बेटे? दुश्मनों का सर कटेगा।
Vivek Mushran का जन्म हुआ नाइन्थ अगस्त रेणुकूट में, जो यूपी में है, एक कश्मीरी पंडित परिवार में। उनके पापा का नाम है विजय कुमार मुशरन और वो बिरला कंपनी में मार्केटिंग हेड रह चुके हैं। उनकी मम्मी का नाम है अनुसुईया, जो एक टीचर थी। उनके दो भाई थे, लेकिन अफसोस उनमें से एक इस दुनिया को छोड़ के चले गए। विवेक ने अपनी स्कूलिंग की नैनीताल के एक बोर्डिंग स्कूल से और उन्होंने अपनी कॉलेज की पढ़ाई कंप्लीट की सिडनम कॉलेज से, जो मुंबई में है। कॉलेज के दौरान उनको बहुत पैसे की ज़रूरत पड़ती थी, तो उनके एक दोस्त ने उन्हें कहा कि तुम तो इतने अच्छे दिखते हो, तुम्हें तो मॉडलिंग करनी चाहिए।
तो विवेक को ये आइडिया बहुत जम गया और उन्होंने एक पोर्टफोलियो बनवाया और मॉडलिंग शुरू कर दी। मॉडलिंग करते करते उन्हें ये एहसास हुआ कि अब उन्हें फिल्मों में ट्राई करना चाहिए, तो उन्होंने वो पोर्टफोलियो लिया और अलग अलग प्रोडक्शन हाउसेज में जाके उन्होंने ट्राई किया। उनकी किस्मत का सितारा तब चमका जब मशहूर producer director writer Subhash Ghai के ऑफिस से उन्हें एक फ़ोन आया और वैसे उन्हें मिल गई फिल्म Saudagar नाइनटीन नाइंटी वन में।
हमारे गांव कटकपुर में आपकी और वीर सिंह की बहुत बातें होती हैं।
ओह, क्या बातें चलती हैं?
<laughs> यही कि आप बहुत अच्छे आदमी हैं और वीर सिंह कोई खास अच्छा आदमी नहीं है।
विवेक कहते हैं कि मैंने कभी भी एक्टिंग में कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं ली और मैं सोच रहा था कि मैं एक्टिंग कैसे करूंगा। वो मजाक में कहते हैं कि तभी उन्हें एक आइडिया आया और उन्होंने Amitabh Bachchan जी की सारी फिल्में देख डाली और डायलॉग डिलीवरी सीख ली।
ये लो।
नहीं ठाकुर साहब, हमारे यहाँ के पत्थर भी इतने मेहमान नवाज हैं कि आपकी ठोकर खा लेंगे, फिर भी अपना पानी देकर आपकी प्यास जरूर बुझाएंगे।
Saudagar के बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, जैसे कि फर्स्ट लव लेटर, सातवां आसमां, राम जाने और बेवफा से वफा। विवेक कहते हैं कि काफ़ी फिल्में करने के बाद भी मुझे वो मकाम नहीं मिला जो मिलना चाहिए था। फिर भी मैं मायूस नहीं हुआ और हिम्मत नहीं हारी। इनफैक्ट मैंने सोचा कि क्यों ना अपनी किस्मत टीवी में आजमाई जाए। और उसके बाद उन्होंने कई टीवी सीरियल्स में काम किया और बहुत ही अहम रोल निभाए, जैसे कि सोनपरी जो उनका पहला सीरियल था, फिर किटी पार्टी और परवरिश को कौन भूल सकता है।
ओ जी देखो, झगड़ा जीत ने शुरू किया। बेबे ने तो तब बोला जब उनके बेटे पर एवं ही इल्जाम लगाया जा रहा था, जब मुझे गलत समझा जा रहा था, और आपने भी उस समय जीत को कुछ नहीं बोला, बल्कि मुझे को समझाने लगी, और अब बेबे को गलत समझ रही हो। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
विवेक ने शादी नहीं की। वो कहते हैं कि मैं इतना बिजी था काम में कि मुझे शादी का ख्याल ही नहीं आया। वो आज भी बिजी हैं टीवी सीरियल्स और Web series में और कहते हैं, चलता रहूंगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगा, चलता रहूंगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगा, या मंजिल मिल जाएगी या अच्छा मुसाफिर बन जाऊंगा। तो ऐसे बातें भी करती रहूंगी मैं। आप देखते रहिए Tabassum talkies और करते रहिए क्या, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।